एक समय की बात है, किसी जंगल में एक कौवा रहता था। एक दिन उसे बड़ी जोरों से प्यास लगी। वह पानी की तलाश में बहुत दूर तक उड़ता रहा।
हाय, थोड़ा पानी मिल जाए तो अच्छा रहेगा।
वह पानी की तलाश में उड़ता रहा। अचानक वह उड़ते उड़ते एक बाग में पहुँचा और वहाँ उसे एक घड़ा दिखी।
खुदा का शुक्र है, मुझे घड़ा नजर आया।
जिसमें बहुत थोड़ा सा पानी था। जब कौवे ने पानी पीना चाहा तो उसकी चोंच पानी तक नहीं पहुँच पाई। उसने हर तरह से पानी पीने की कोशिश की, पर सब कोशिश बेकार गई। तभी उसे एक उपाय सूझा। उसने आसपास से कंकर एकत्रित कर उसे एक एक करके अपनी चोंच से घड़े में डालना प्रारंभ कर दिया और तब तक डालता रहा जब तक कि घड़े के ऊपर तक पानी नहीं आ गई। कौवे ने फिर जी भर कर पानी पिया और फिर उड़ गए। तो दोस्तों, हमें इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हमें मुसीबत के समय घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उसका डट कर सामना करना चाहिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।